संजय जायसवाल जी से हम लोग को सर्टिफिकेट लेने की थोड़ी ही ज़रूरत है। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी हैं और लोक जनशक्ति पार्टी दोनों उपचुनाव लड़ने जा रही है। यही सच्चाई है। ये जदयू के चचा जान हो सकते हैं, लेकिन लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी हैं। तो हार तो स्पष्ट दिख रही है। हमारा एक मिशन था आशीर्वाद यात्रा और अपने संगठन को सुदृढ़ करना। उसमें आदरणीय चिराग पासवान जी लगभग अड़तीस जिला में से चार पाँच जिला बचे हैं और बहुत मेहनत किया है और जिस तरीके से एक जनता का आशीर्वाद मिला है और एक जनसैलाब जो हम लोग देखे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं राज्य सरकार भयभीत है। मैं आपको दावे के साथ बोलता हूं कि लोक जनशक्ति पार्टी के जो भी समर्पित कार्यकर्ता होंगे, जिनको यह सिंबल मिलेगा, वह जदयू के उम्मीदवार को हराने का काम करेंगे। और दावे के साथ मैं आपके चैनल में बोल के जा रहा हूं कि जिस समय आप रिजल्ट देखिएगा उस समय जदयू के जो प्रत्याशी होंगे वो धराशायी होंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dtv Bharat और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। क्या चिराग पासवान को लेकर बीजेपी भी दो खेमों में बट गई है? यह सवाल इसलिए है क्योंकि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल का एक बयान सामने आया है और बयान यह कि पशुपति कुमार पारस लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। यह बयान उस वक्त आया है, बिहार की राजनीति की स्थिति और परिस्थिति के बीच आया है, उस स्थिति और परिस्थिति के बीच आया है जब बीजेपी के तेवर काफी नरम है चिराग पासवान को लेकर। उस घटनाक्रम के बीच यह बयान आया है जब बीजेपी कोटे के मंत्री नीरज कुमार बबलू ये कहते हैं कि चिराग पासवान केंद्र की एनडीए सरकार को अपना समर्थन दे रहे हैं, उन्हें एनडीए सरकार से निकाल, एनडीए से हटाया नहीं गया है और वो एनडीए का हिस्सा थे, एनडीए का हिस्सा रहेंगे। यह बयान उस वक्त आया है जब प्रधानमंत्री से कई बार चिराग पासवान की फोन पर बात होती है, बीजेपी के बड़े नेताओं से हाल के दिनों में चिराग पासवान की मुलाकात होती है। तो क्या बीजेपी चिराग पासवान को लेकर कंफ्यूज है या फिर बीजेपी दो खेमों में बटी हुई है? एक खेमा है जो पशुपति कुमार पारस को अपना, माफ कीजिएगा, लोक जनशक्ति पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष मानता है। दूसरा खेमा है जो चिराग पासवान को एनडीए का हिस्सा मानता है। इस पर बात करेंगे हम। हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी के प्रवक्ता चंदन सिंह जी मौजूद हैं। चंदन जी, झटका दे दिया संजय जायसवाल ने, बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, कह रहे हैं लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष तो पशुपति कुमार पारस हैं।
देखिए, आदरणीय संजय जायसवाल जी का बहुत सम्मान करते हैं हम लोग, लेकिन अब संजय जायसवाल जी से हम लोग को सर्टिफिकेट लेने की थोड़ी ही ज़रूरत है। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी हैं और लोक जनशक्ति पार्टी दोनों उपचुनाव लड़ने जा रही है। यही सच्चाई है। ये जदयू के चचाजान हो सकते हैं, लेकिन लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी हैं।
तो क्या इसको क्या समझा जाए? क्या ये समझें कि बीजेपी दो खेमों में बट गई है? आपने बयान सुना होगा, बीजेपी कोटे के मंत्री हैं नीरज कुमार बबलू, और हमसे ही बातचीत करते हुए कहा कि चिराग पासवान केंद्र की एनडीए का हिस्सा है, केंद्र की एनडीए सरकार को वो सपोर्ट कर रहे हैं। और आज संजय जायसवाल कह देते हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष तो पशुपति कुमार पारस है। कंफ्यूजन है, टकराव है चिराग जी को लेकर, क्या है?
देखिए, आदरणीय संजय जायसवाल जी के बहुत सारे ऐसे बयान हैं जो उनके ही पार्टी के नेता जो हैं झुठला देते हैं। आप, आपने जो जिक्र किया हमने भी सुना है और बीजेपी के कई ऐसे नेता हैं, वो चाहे प्रदेश में मंत्री हों या केंद्र में हों, आदरणीय चिराग पासवान जी को नेता मानते हैं। अब अलबत्ता ये लोग आपस में फैसला कर लें, ये हमारा विषय नहीं है। लेकिन जहाँ तक लोक जनशक्ति पार्टी की बात है तो लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय चिराग पासवान जी हैं। हमको किसी से भी सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता होगा कि ये जो तितकी अभी लोग को लगी है, यह सिर्फ इसलिए है कि लोक जनशक्ति पार्टी ने यह घोषणा कर दिया है कि हम दोनों उपचुनाव लड़ रहे हैं। तो हार तो स्पष्ट दिख रही है। हमारा एक मिशन था आशीर्वाद यात्रा और अपने संगठन को सुदृढ़ करना। उसमें आदरणीय चिराग पासवान जी लगभग अड़तीस जिला में से चार पाँच जिला बचे हैं और बहुत मेहनत किया है। और जिस तरीके से एक जनता का आशीर्वाद मिला है और एक जनसैलाब जो हम लोग देखे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं राज्य सरकार भयभीत है। और आदरणीय जायसवाल जी से तो बुलवाया जा रहा है, बगल में ललन सिंह हैं, मुंगेरी मुंगेर मुंगेरी लाल के हसीन सपने की बात कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं जदयू देख रही होगी कि उनके हाथ से ये दोनों सीट निकलती हुई दिख रही है, तो उसी में संजय जायसवाल जी बोले होंगे।
आपको क्या लगता है, हालांकि ये भी जानकारी है, आप नहीं बताएंगे, आप ऐलान नहीं करेंगे, जानता हूँ, लेकिन हमारे पास ये खबर है कि समीकरणों का बड़ा ख्याल रख रहे हैं आप लोग। मुंगेर की तारापुर और कुशेश्वर स्थान के जो समीकरण है उसका बड़ा ख्याल आप लोग रख रहे हैं। और चूंकि राजीव कुशवाहा का नाम मुंगेर की तारापुर सीट से एनडीए ने ऐलान कर दिया है, JDU के उम्मीदवार होंगे मुंगेर की तारापुर सीट से, जिस तरह से जातीय समीकरणों का ख्याल रखकर JDU अपने उम्मीदवार उतार रही है और राजीव कुशवाहा का, राजीव सिंह के नाम का ऐलान JDU ने किया है, उसी तरह जातीय समीकरणों का ख्याल रखकर आप अपने उम्मीदवार वहां उतारने जा रहे हैं। मेरी जानकारी इतनी तो सही है।
देखिए, अब किसका नाम वो लोग तय कर रहे हैं यह उनका विषय है, लेकिन हम लोक जनशक्ति पार्टी के बारे में कह सकते हैं कि हमारा संगठन और हमारा कार्यकर्ता वहाँ एक्टिव है और ग्राउंड लेवल पे जो हमने काम किया है, और कुशेश्वर स्थान की जनता हो या तारापुर की जनता हो, वह जानती है कि चिराग पासवान के बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट से ही समाधान हो सकता है। तो हमको वहाँ की जनता का भरपूर आशीर्वाद है। लगातार लोक जनशक्ति पार्टी के पास वहाँ के लोग आ रहे हैं और हमारे नेताओं से संपर्क कर रहे हैं। लगातार भीड़ बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है कि हमको मिले सिंबल, हमको मिले, लेकिन यह विषय जो है हमारे बिहार संसदीय बोर्ड का है।
चलिए, आखिरी सवाल है आपसे, कम से कम इतना बता दीजिए कि चार तारीख को, चार अक्टूबर को जब लोक जनशक्ति पार्टी की संसदीय बोर्ड की बैठक होगी, जाहिर है उस बैठक के बाद लोजपा के उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो जाएगा। क्या ये माने कि लोजपा के नाम के उम्मीदवारों का जब ऐलान होगा कि उम्मीदवार कौन होंगे उस उपचुनाव में, तो दो कद्दावर चेहरों के नाम सामने आएंगे। लोक जनशक्ति पार्टी इस उपचुनाव में दो कद्दावर चेहरों को उतारने जा रही है, मजबूत चेहरा चेहरे को मैदान में उतारने जा रही है JDU उम्मीदवारों के खिलाफ।
देखिए, मैं आपको दावे के साथ बोलता हूं कि लोक जनशक्ति पार्टी के जो भी समर्पित कार्यकर्ता होंगे, जिनको यह सिंबल मिलेगा, वह जदयू के उम्मीदवार को हराने का काम करेंगे। और दावे के साथ मैं आपके चैनल में बोल के जा रहा हूं कि जिस समय आप रिजल्ट देखिएगा उस समय जदयू के जो प्रत्याशी होंगे वो धराशायी होंगे। बस इतना कहूँगा।
तो चलिए, संकेतों में बात हो रही है, चंदन सिंह जी जानते हैं आ, लेकिन बता नहीं रहे हैं। अंदर खाने से जो जानकारी हम जुटा रहे हैं, Dtv Bharat जुटा रहा है, वो आपके सामने रख रहा है। अब तक तो हमारी खबरों पर मुहर लगती आई है, आगे भी लगेगी ऐसा मुझे भरोसा है। और उपचुनाव को लेकर हर सस्पेंस को ख़त्म करने की कोशिश है। हमारी कोशिश है कि जो खबरें आप तक चार दिन बाद पहुंचेगी दूसरे माध्यमों से, वो खबरें बहुत सटीकता के साथ हम आज पहुंचा दें, आने वाले कुछ घंटों में पहुंचा दें। और इस कोशिश में हम कई बार कामयाब हुए हैं, उम्मीद है इस मामले में भी कामयाब होंगे। हमने आपको बताया भी है कई चीज़ों को, आगे भी बताते रहेंगे। उपचुनाव को लेकर जो भी अपडेट होगा वो भी हम आपको बताते रहेंगे। इस इंटरव्यू में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।